हेलो दोस्तों, आज हम लोग disorder of respiratory systems पढ़ेंगे। पहला है अस्थमा। इसमें सांस लेने में परेशानी होती है और सांस लेने में घबराहट मतलब व्हीजिंग की आवाज़ आती है। यह ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स में इन्फ्लामेशन आने के कारण से होता है। मतलब अस्थमा में सांस लेने में परेशानी होती है और घबराहट होने लगती है, ठीक है। और इसमें ब्रोंकाई और ब्रोंकियल्स में इन्फ्लामेशन मतलब सूजन हो जाता है। एम्फेसीमा, यह बीमारी क्रॉनिक मतलब धीरे धीरे होती है और इसमें एल्वियोलर वाल नष्ट हो जाती है, जिससे रेस्पिरेटरी सरफेस कम हो जाता है। इसका मुख्य कारण सिगरेट स्मोकिंग है। सिगरेट, जो लोग ज़्यादा सिगरेट स्मोक करते हैं उनमें एम्फेसीमा नामक यही बीमारी हो जाती है। अब ऑक्यूपेशनल डिसऑर्डर मतलब काम काम करने से जो डिसऑर्डर होता है, स्पेशली उस जगह पे। कुछ इंडस्ट्री जिनमें मुख्य रूप से ग्राइंडिंग या स्टोन ब्रेकिंग होती है, इसमें अत्यधिक धूल उड़ती है। हमारी बॉडी की डिफेंस मैकेनिज्म इस स्थिति से पूरी तरह उभर नहीं पाती, मतलब कोप अप नहीं कर पाती है। इन स्थानों पर काफ़ी लंबे समय तक रहने से इन्फ्लामेशन और फाइब्रोसिस मतलब फाइब्रस टिश्यू में तीव्र वृद्धि हो जाती है और इस कारण से लंग को गंभीर नुकसान पहुंचता है। इन इंडस्ट्री में काम करने वाले वर्कर्स को प्रोटेक्टिव मास्क पहनने चाहिए, जो कि वहाँ पे मिलते भी हैं।